हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं अबाउट Class Amphibia. Amphibia ये बना है दो शब्दों से मिलकर, एम्फी यानी दोनों, that means both, plus bios यानी लाइफ। सो एम्फीबियंस वो एनिमल्स हैं जो कि डुअल लाइफ जीते हैं, यानी जो न सिर्फ पानी में बल्कि जमीन पर भी अपनी लाइफ जीने में सक्षम हैं, उन्हें नाम दिया जाता है amphibians, right? So amphibians, या it's written right, amphibians can live on both land and in water. पर इनकी एक मजबूरी है, इन्हें रिप्रोडक्शन के लिए पानी में जाना ही पड़ेगा। But they can reproduce only and only in water. That means only in aquatic habitat. यानी एम्फीबियंस को मैं कह सकती हूँ कि ये हैं डुअल हैबिटेट प्रेजेंट करने वाले एनिमल्स, राइट? एम्फीबियंस जो क्लास है Amphibia, that's a part of super class Tetrapoda. So हमारी जो सुपर क्लास है Tetrapoda, यानी चार पैर वाले, इसके अंडर जो क्लासेस आती हैं उनमें से सबसे कम इवॉल्व्ड क्लास है Amphibia. इसके बाद आती है रेप्टिलिया। Amphibia वो है जो कि पानी में भी और जमीन पर दोनों जगह रहने में केपेबल हैं। रेप्टिलिया ये है कंप्लीट लैंड एनिमल्स, पहली बार जो पूरे तरीके से जमीन पर आश्रित हो पाए, जमीन में, जमीन पर जाकर के रह पाए। नेक्स्ट वन इस क्लास एव्स यानी बर्ड्स की क्लास, वो जो कि अपना ज़्यादातर समय हवा में बिताते हैं। एंड सबसे आखिरी क्लास है क्लास मेमेलिया। मेमेलिया यानी मैमल्स, यानी वो एनिमल्स जिनके पास मेमोरी ग्लैंड्स या ब्रेस्ट ग्लैंड्स हैं, जिनके ज़रिए ये अपने बच्चों की पेरेंटिंग करते हैं, साथ ही साथ ये बच्चों को ही जन्म देंगे, राइट। सो उन्हें रखा गया क्लास मेमेलिया में। ये जो Class Amphibia है ये स्टार्ट हुई थी, माना जाता है कि जो सबसे पहला एम्फीबियन था वो फिशेस और एम्फीबियंस दोनों के कैरेक्टर्स रखता था। इसके बारे में मैं ऑलरेडी फिशेस में पढ़ा चुकी हूँ। इसे कहा जाता है सीलाकैंथ या लैटिमेरिया यानी लोब्ड फिश। इसे सबसे पहली बार पकड़ा गया था साउथ अफ्रीका में 1938 में, और पाया गया कि एक ऐसी फिश है जिसमें लगभग हाथ पैर जैसे डेवलपमेंट शुरू हो चुके हैं। यानी जिस तरीके से हमारे पास, अ, जो टेट्रापोड्स हैं सबके पास में एक जोड़ी हाथ एक जोड़ी पैर, यानी सिंपल कह सकते हैं कि चार जोड़ी लिम्स हैं। तो इनके पास फिन्स के साथ साथ लिम्स भी थे। क्या था कि जो फिशेस का जैसा इनका, इनकी बॉडी थी, राइट, पर जो इनके फिन्स थे वो ऐसे लोब जैसे स्ट्रक्चर्स पर जुड़े हुए थे, जैसे हाथ पैरों के अंदर lobe, sorry not here, it can not be seen क्योंकि पेक्टोरल पोर्शन सिर्फ यही दिखाई देगा। तो इनके ऊपर इस तरीके से लोब जैसे थे और इसके ऊपर इनके फिन्स भी प्रेजेंट थे। तो इनके पास डुअल स्ट्रक्चर्स थे, यानी ये ज़मीन पर भी आ सकती थी और पानी में भी रह सकती थी, और इसी वजह से इन्हें माना गया एम्फीबियंस के पूर्वज। दो लंग फिशेस ऐसी फिशेस हैं जो कि कनेक्टिंग लिंक बनाती हैं फिशेस और एम्फीबियंस में, और इस बात को प्रूव करती हैं कि Superclass पाइसिस से ही Superclass Tetrapoda का ओरिजिन हुआ है। एंड डायरेक्टली अगर हम बात करें तो Class Amphibia का ओरिजिन Superclass पाइसिस से ही हुआ है। Is that clear till this part? Please note it down. माना जाता है कि जो फिशेस थी उनका जब गोल्डन पीरियड था, यानी जिस टाइम पर फिशेस की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी, तो उनमें जब कंपटीशन आया, डार्विन ने यही कहा ना, जब कंपटीशन होता है तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होगा। तो उस कंपटीशन में जो वेरिएशंस वाले इंडिविजुअल्स थे उनसे ओरिजिनेट हो गए थे एम्फीबियंस। तो ये हम कह सकते हैं कि एम्फीबियंस का ओरिजिन हुआ डेवोनियन नाम के पीरियड में, और ये फले फूले कार्बोनीफेरस में, यानी इनका जो गोल्डन पीरियड था that was in Carboniferous period. Is that clear? Next is their basic character. सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके हैबिटैट और इनकी हैबिट के बारे में। अभी अभी हमने पढ़ा कि कैसी है इनकी हैबिटैट, डुअल हैबिटैट है, बट कंप्लीट डिपेंडेंस है एक्वेटिक हैबिटैट पर for reproduction. So they are dependent on aquatic habitat for reproduction, right? And इनमें से ज़्यादातर जंप करके पानी से बाहर आते हैं। So these are adapted for jumping. Is that clear? Next बात की जाए इनकी बॉडी के बारे में। जो इनकी बॉडी है, अब मुझे कोई बोले कि एम्फीबियंस के बारे में पढ़ रहे हैं जी, तो सबसे पहले दिमाग में क्या आता है? मेरे दिमाग में आता है फ्रॉग, राइट? तो अगर मैं इनकी बॉडी की बात करूं तो देखो ये रहा हमारा बहुत ही बदसूरत सा फ्रॉग, और इट लुक्स अगली। ये इसकी आंख हो गई, ऐसे आगे की तरफ को इसकी टांगें हुई, राइट? इसके पास यू कैन सी नेक नहीं है, तो ये भी एक अडेप्टेशन है फॉर जंपिंग, क्योंकि जब कूद के बाहर आएंगे तो गर्दन के टूटने के चांसेस हैं। वहीं कुछ ऐसे भी एम्फीबियंस होते हैं जिनकी शक्ल सूरत काफी हद तक छिपकली जैसी दिखती है, जैसे कि सैलामेंडर, राइट? बट ये जो सैलामेंडर है ये ज्यादातर अपना टाइम पानी में ही बिताता है, राइट? तो बॉडी के बारे में पढ़ लें। The body is divided in Head, trunk and tail. पर आप बोलोगे मैम फ्रॉग की पूंछ कहाँ है? तो यस, जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स हैं उनमें टेल नहीं होती। Terrestrial forms are tailless. वहीं पर ये टेल जितने भी एक्वेटिक फॉर्म्स होंगी एंड लार्वा जो होता है उसमें पूंछ पाई जाती है, right? So what do they lack? इनके पास गर्दन एब्सेंट है, which is an adaptation for jumping. Is that clear? Next important thing about them is कि इनकी जो बॉडी है, इनकी जो स्किन है वो बिना स्केल की होती है, गीली होती है, राइट? सो इनके पास स्केल्स नहीं पाए जाएँगे, राइट? सो स्केललेस, गीली होगी, सो मॉइस्ट। और गीली क्यों है? क्योंकि उनके पास म्यूकस ग्लैंड्स प्रेजेंट हैं, glandular skin. And why are they so? Because they have mucus secreting glands on their body. Is that clear? जिनको सांस लेने में, आगे हम पढ़ने वाले, इनको सांस लेने में भी मदद करती है ये स्पेशल अडेप्टेशन, राइट? इसके अलावा इनमें से कई ऐसे मेंबर्स हैं जो कि अपना रंग बदल सकते हैं, right? So some members show metachrosis, that means ability to change skin color, और इसके लिए इनकी स्किन में कुछ स्पेशलाइज्ड पिगमेंटेड सेल्स प्रेजेंट होते हैं। Is that clear till this part? Let's move on to their physiological systems. सबसे पहले इनका digestive system. As you can see, इनका मुंह कहां पर है? बॉडी के टर्मिनल पार्ट पर है। तो yes, they have terminal mouth. कुछ मेंबर्स के पास, जैसे फ्रॉग्स के पास लंबी जीभ भी होती है, they have a long tongue. जो दांत पाए जाएंगे, या तो इनके मुंह में दांत होंगे नहीं, और अगर होंगे तो वो होंगे एक्रोडोंट टाइप के दांत। एक्रोडोंट का मतलब होता है एक्रो यानी आगे, यानी दांत, दांत जो है वो सीधा जबड़े की हड्डी के साथ में ही जुड़ा हुआ है, राइट, यानी आगे ही जुड़ गया उसके। So tooth is directly attached to jaw bone. Is that clear? और इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो खुलता है क्लोएका में। यानी चीज क्लियर है ना कि जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं सबके पास क्लोएका है, except bony fishes and the most developed class यानी Mammalia. Is that clear till this part? Please note it down. Next is respiration. Well, amphibians में रेस्पिरेशन के लिए मल्टीपल ऑर्गन्स जिम्मेदार हैं, यानी इनमें मल्टीपल टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन देखने को मिलेगी, जैसे ब्रेकियल रेस्पिरेशन यानी जिसमें गिल्स से रेस्पिरेशन हो। यूजुअली गिल्स पाए जाते हैं केवल लार्वल स्टेज में, तो लार्वा में और ज्यादातर जो एक्वेटिक मेंबर्स हैं उनमें गिल्स के जरिए रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। वहीं बाकी मेंबर्स में the respiration can be pulmonary, यानी इसके लिए लंग्स रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। अब जमीन पर रहने वाले एनिमल्स हैं तो लंग्स तो डेवलपमेंट होगा ही इनमें। इनकी मॉइस्ट स्किन से यानी cutaneous type of respiration can also be seen by moist skin. और कई बार जैसे जिस टाइम पर इनका, अ, कोई एक पर्टिकुलर सीजन के अंदर इनकी इनएक्टिव फेज चल रही हो, तो उस फेज में ये मुंह खोल के पड़े रहते हैं और उस, अ, कि इनकी जो माउथ की लाइनिंग है, जो स्किन है, उसके जरिए भी रेस्पिरेशन होती है। So it can be by buccopharyngeal. Buccal means mouth and pharyngeal का मतलब हुआ फेरिंग्स से रिलेटेड लाइनिंग, यानी उनकी जो स्किन या एपिथेलियम है उसके जरिए भी रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। नेक्स्ट इज सर्कुलेशन। जहां फिशेस में टू चैम्बर्ड हार्ट था, एम्फीबियंस में पाया जाता है थ्री चैम्बर्ड हार्ट, यानी इनके पास होंगे दो एट्रिया और एक वेंट्रिकल जिसमें साइनस वेनोसस और ट्रंकस आर्टीरियोसस पाया जाता है, क्योंकि अभी तक वेंट्रिकल जो है वो पूरे तरीके से सेप्टम से डिवाइड नहीं हुआ है। अगर मैं इसको एक डायग्राम के जरिए दिखाना चाहूं तो इनका हार्ट कुछ ऐसा हुआ बच्चों कि भाई, though this is not the right way to show it, but it's just a pictorial depiction. ये दो एट्रिया हैं और एक वेंट्रिकल है, राइट? इनके बॉडी का एक पार्ट डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव कर रहा है और इसे भेज रहा है इनटू वेंट्रिकल्स, और ये वेंट्रिकल्स इसे बाहर पंप कर रहे हैं। सिमिलरली जो दूसरा पार्ट है, दूसरा जो एट्रियम है, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करेगा, वेंट्रिकल में भेजेगा और इस तरीके से ये मिक्स होकर के बाहर पंप किया जाएगा, राइट? सो यहाँ पर mixing of oxygenated and deoxygenated blood will be seen. इस टाइप की सर्कुलेशन जिसमें एक ही बार में ब्लड केवल हार्ट से पास करता है, जैसे हमारे केस में तो there is a division in between, तो उसे डबल सर्कुलेशन बोला। एक बार हार्ट से लंग्स में गया, लंग्स से होके वापस हार्ट में आया, फिर दोबारा से उसको हमारे ऑर्गन्स में भेजा गया, राइट? इनमें जो रेस्पिरे-, सॉरी, जो सर्कुलेशन है, दिस इज सिंगल सर्कुलेशन। एक ही बार में ब्लड सिर्फ सर्कुलेट कर रहा है, चाहे फिशेज हों, चाहे एम्फीबियंस हों, चाहे आगे रेप्टाइल्स की बात करें, इनमें सिंगल सर्कुलेशन देखने को मिलेगा। वर्टिब्रेट है तो इसलिए हेपेटिक पोर्टल सिस्टम तो मिलेगा ही, साथ ही जैसा पढ़ चुके हैं रीनल पोर्टल सिस्टम भी पाया जाएगा।
We forgot about RBCs. पढ़ चुके हैं सारे वर्टिब्रेट्स में आरबीसीज होती हैं ओवल, न्यूक्लिएटेड, और क्योंकि न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस की वजह से आरबीसी थोड़ी सी फूली हुई भी तो रहेगी, तो कुछ इस तरीके से लेंस की जैसी या कॉन्वेक्स लेंस की जैसी टू बी प्रिसाइज। तो इस टाइप की जो लेंस, जो आरबीसीज होती हैं उन्हें हम कह सकते हैं these are biconvex RBCs. Am I right? यहाँ तक चीज समझ में आ रही है? तो एम्फीबियंस में क्या है, एम्फीबियंस के पास, um, बॉडी डिवाइडेड होती है into head, trunk and tail, but जो, uh, आपके लैंड, ज़्यादातर टाइम लैंड पर बिताने वाले जितने भी मेंबर्स हैं वो टेल लेस होंगे। Larva and aquatic amphibians are with tail. Digestive system इनका पूरा वेल डेवलप्ड होता है, माउथ टर्मिनल होता है, जो टूथ है वो डायरेक्टली जॉ पर अटैच्ड हैं, एक्रोडोंट हैं, and in fact, uh, these are, uh, polyphyodont too, यानी बार बार टूट गए दोबारा नए दांत आ जाते हैं इनके अंदर। Is that clear till this part? इनका डाइजेस्टिव सिस्टम खुलता है इनटू क्लोएका। न सिर्फ digestive system, I mean cloaca means जहां पर डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ में रिप्रोडक्टिव सिस्टम खुले, यहां पर एक्सक्रीटरी सिस्टम भी क्लोएका में ही खुलेगा। इसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। रेस्पिरेशन के लिए इनके मल्टीपल ऑर्गन्स पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे इनकी मॉइस्ट स्किन हुई, अ, अगर एक्वेटिक फॉर्म्स हैं या फिर लार्वल फॉर्म्स हैं तो गिल्स हुए, इसके अलावा lungs and their buccopharyngeal lining, right. For circulation they have got a three chambered heart जिसमें दो एट्रिया एक वेंट्रिकल प्रेजेंट है, sinus venosus, truncus arteriosus fully developed, hepatic and portal, इनके पास, uh, sorry, hepatic and renal portal systems इनके पास प्रेजेंट हैं, and oval, biconvex and nucleated RBCs हैं। Is that clear till this part? Please note it down.